Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास यहाँ पे दो डिवाइस है, एक है Oppo A53 और जो दूसरा डिवाइस है वो है Vivo Y20। बहुत ही ख़ास स्पेसिफिकेशंस के साथ में दोनों ही डिवाइस है। वैसे में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा डिवाइस परचेज़ करे, Oppo A53 या फिर Vivo Y20, क्योंकि दोनों ही डिवाइस का प्राइस सेम है। तो सेम प्राइस पॉइंट पे कौन सा डिवाइस बेहतर है, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इन्हीं दोनों डिवाइसेस को Unboxing करके डिटेल्स के साथ कंपैरिजन करेंगे। तो गाइस इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पे नया आए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Vivo Y20 में है four G B RAM, sixty four G B internal storage और जो Oppo A53 है इसमें भी आपको four G B RAM, sixty four G B internal storage देखने को मिलता है और दोनों ही डिवाइस 5000 मिली एम्पियर का बैटरी के साथ में आता है और साथ में 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी है। लेकिन कुछ डिफरेंसेस है, मैं इस वीडियो में शेयर आगे ज़रूर करूंगा। तो गाइज अभी तक वीडियो को आपने लाइक नहीं किया, एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और आगे इस वीडियो को ज़रूर देखते रहिए। दोनों ही डिवाइस को यहाँ पे हमने Unboxing कर दिया है और कुछ इस तरीके से box Vivo Y20 and Oppo A53 का देखने को मिलता है। इस बॉक्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे भी कुछ इस तरीके से डिवाइस देखने को मिलता है और Vivo Y20 के ऊपर एक सेक्शन है, यहाँ पे है ट्रांसपेरेंट कवर। इसके अलावा कुछ documentation, SIM ejector tool provide कर दिया गया है। और ये रहा दोनों ही डिवाइस प्रोटेक्शन के साथ में। ये रहा Oppo A53 white colour में और Vivo Y20 भी वाइट कलर में है। दिखाऊंगा लुक्स डिज़ाइन को लेकर बात करेंगे। इसके अलावा बाकी कंटेंट्स देखा जाए आपको यहाँ पे जो Vivo Y20 है इसमें 18 watt fast charging, 9 volt and 2 ampere का एडोप्टर देखने को मिलता है। और ये रहा एक माइक्रो यूएसबी केबल। जी हाँ, जो पोर्ट होने वाला है माइक्रो यूएसबी है और इसमें मिलता है टाइप सी केबल। जी हाँ, Oppo A53 type C cable type C port के साथ में आता है। और ये रहा एक 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाला एडोप्टर और ये रहा सिम इजेक्टर टूल। और इस सेक्शन में देखा जाए यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन और ट्रांसपेरेंट कवर दिया गया है। और कुछ इस तरीके से लुक्स एंड डिज़ाइन के साथ Vivo Y20 and Oppo A53 नज़र आता है। बहुत ही अमेजिंग लुक्स एंड डिज़ाइन के साथ दोनों ही डिवाइस आता है। अगर Vivo Y20 को लेकर बात करूँ तो इस डिवाइस का जो लुक्स है बहुत ही शानदार दिखने में है और जो कलर है डाउन वाइट है। और Oppo A53 भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग दिखने में है और इसका जो कलर है फेरी वाइट कलर में आपको देखने को मिल रहा है। जो Vivo Y20 है इसका जो पीछे का बॉडी है पॉलीकार्बोनेट से बना हुआ है। यह रहा triple rear camera, LED flash और बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी टाइप डिज़ाइन किया गया है Vivo Y20 का पीछे का बॉडी। और नीचे की तरफ आपको कुछ इस तरीके से डिज़ाइन भी देखने को मिल रहा है।
नीचे स्पीकर ग्रिल है, micro USB port, primary microphone, 3.5 mm audio jack, यहाँ पे सिम ट्रे ट्रिपल स्लॉट के साथ में आता है। और यहाँ पे देखा जाए पावर बटन और फिंगरप्रिंट स्कैनर एक साथ में दिया गया है और वॉल्यूम अप एंड डाउन। जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है side mounted fingerprint scanner Vivo Y20 में दिया गया है, जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। और Oppo A53 को लेकर बात करूँ तो यहाँ पे triple rear camera, LED flash, fingerprint scanner पीछे है, जो ओल्ड स्टाइल में हमें देखने को मिलता है, इस डिवाइस में है। नीचे की तरफ देखा जाए speaker grill, type C port, primary microphone और 3.5 mm ऑडियो जैक और ये रहा वॉल्यूम अप एंड डाउन और सिम ट्रे ट्रिपल स्लॉट के साथ में आता है। और यहाँ पे पावर बटन दिया गया है राइट साइड में। और जो Oppo A53 है इसमें आपको इलेक्ट्रिक ब्लैक, फेरी वाइट और फैंसी ब्लू तीन कलर में है और Vivo Y20 में भी आपको तीन कलर देखने को मिलता है, जैसे कि ब्लैक और ये रहा डाउन वाइट और प्यूरिस्ट ब्लू कलर, तीन कलर है Vivo Y20 में भी। और जो डिज़ाइन लुक्स है वो मुझे Oppo A53 से थोड़ा सा बेहतर Vivo Y20 में नज़र आ रहा है। दोनों डिवाइस का जो थिकनेस है सेम है, 8.4 mm का थिकनेस के साथ में आता है। वेट को लेकर बात करूँ, Oppo A53 का जो वेट है 186 ग्राम है और Vivo Y20 का वेट है 192 ग्राम। तो Oppo A53 थोड़ा सा लाइट वेट होगा। अगर मैं इन दोनों डिवाइस के डिस्प्ले को लेकर बात करूँ तो आपको यहाँ पे जो Oppo A53 है इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ डिस्प्ले देखने को मिलता है और Vivo Y20 में 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है। वाटर ड्रॉप स्क्रीन दिया गया है और यहाँ पे Oppo A53 में पंच होल स्टाइल में आपको यहाँ पे डिस्प्ले नजर आता है। यानी डिस्प्ले क्वालिटी को लेकर बात करो Vivo Y20 में इतना कुछ खास बेहतर क्वालिटी नहीं है, लेकिन आपको Oppo A53 में एक बेहतरीन डिस्प्ले क्वालिटी प्रोवाइड कर दिया गया है। दोनों ही डिवाइस HD plus resolution के साथ में डिस्प्ले दिया गया है, सेवन ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन हंड्रेड का पिक्सल्स, लेकिन बेहतर क्वालिटी आपको यहाँ पे Oppo A53 में देखने को मिल रहा है। चाहे कलर वगैरह को लेकर बात करो, यहाँ पे बात करो रिफ्रेश रेट की, या फिर आपको यहाँ पे जो डिस्प्ले टाइप मिल रहा है वो बेहतर आपको यहाँ पे क्वालिटी Oppo A53 में दिया गया है कंपैरिजन Vivo Y20। और डिस्प्ले साइज को लेकर बात करूँ तो Vivo Y20 में 6.51 इंचेस का वाटर ड्रॉप स्क्रीन है और Oppo A53 में आपको यहाँ पे पंच होल 6.5 इंचेस का डिस्प्ले नजर आता है। तो यहाँ पे गेमिंग एक्सपीरियंस हो, वीडियोस वगैरह देखने का एक्सपीरियंस हो, जिस डिवाइस में बेटर मिलेगा वो है Oppo A53। अब चलिए इन दोनों डिवाइस की बात करते हैं परफॉर्मेंस को लेकर। Oppo A53 में फोर जी बी रैम है, sixty four G B internal storage. Vivo Y20 में भी आपको यहाँ पे फोर जी बी रैम मिलता है, sixty four G B internal storage. इसके अलावा आपको यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन दोनों ही डिवाइस में सेम देखने को मिलता है और ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे कलर ओएस Oppo में है, 7.2 और यहाँ पे Vivo Y20 में है यहाँ पे फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम 11। और दोनों डिवाइस का जो यहाँ पे प्रोसेसर दिया गया है सेम यहाँ पे आपको प्रोसेसर दिया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 460 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर 1.8 गीगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड के साथ में आता है। यानी दोनों ही डिवाइस में फोर जी बी रैम है, sixty four G B internal storage, Android यहाँ पे 10 है। इसके अलावा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 460 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है सेम क्लॉक स्पीड के साथ में। यानी जो परफॉर्मेंस होगा दोनों ही डिवाइस में सेम देखने को मिलेगा, कुछ डिफरेंसेस नहीं होगा, सिमिलर यहाँ पे दोनों ही डिवाइस में परफॉर्मेंस मिलेगा। गेमिंग को लेकर बात करो या फिर स्पीड के मामले में। अगर Vivo Y20 and यहाँ पे Oppo A53 battery performance को लेकर बात करो तो यहाँ पे आपको दोनों ही डिवाइस में 5000 मिली एम्पियर का बैटरी मिलता है। और इसके अलावा जो यहाँ पे सपोर्ट दिया गया है फास्ट चार्जिंग का, आपको यहाँ पे 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। तो दोनों ही डिवाइस का बैटरी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहेगा, लेकिन Oppo A53 का जो बैटरी है थोड़ा सा आपको जल्दी ख़त्म होगा क्योंकि यहाँ पे 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, ब्राइटनेस वगैरह काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है Vivo Y20 के मुकाबले में, तो ये थोड़ा सा बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करेगा। सिक्योरिटी सिस्टम को लेकर बात करो तो दोनों ही डिवाइस में फिंगरप्रिंट स्कैनर है और फेस अनलॉक, और यहाँ पे Oppo A53 में पीछे फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और Vivo Y20 में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है। तो जो Vivo Y20 का यहाँ पे परफॉर्मेंस देख सकते हो, फिंगरप्रिंट स्कैनर का बहुत ही फास्ट है, एक्यूरेट है। इसके अलावा Oppo A53 में भी काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर काम करता है। और इसके अलावा फेस अनलॉक का भी है जो कि बहुत ही बढ़िया है, स्लो नहीं होगा, फास्ट तरीके से काम करेगा fingerprint scanner and face unlock दोनों ही डिवाइस में। यहाँ पे देख सकते हो फेस अनलॉक बहुत ही फास्ट है और Oppo A53 में भी आपको कुछ इस तरीके से बहुत ही तेज़ी तरीके से डिवाइस को अनलॉक कर देता है जो फेस अनलॉक कर दिया गया है। इन दोनों डिवाइस की अगर मैं बात करूं कैमरा फीचर्स के बारे में तो यहाँ पे आपको दोनों ही डिवाइस में ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है। Thirteen plus two plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा है। Vivo Y20 में भी सेम है और Oppo A53 में भी रियर कैमरा सेम देखने को मिलता है। Primary camera 13 megapixel aperture f two point two के साथ में आता है और डेप्थ सेंसर के लिए 2 मेगापिक्सल और मैक्रो लेंस के लिए 2 मेगापिक्सल अपर्चर f2.4 के साथ में आता है। और जो front facing camera Vivo Y20 में 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा दिया गया है और Oppo A53 में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है। तो Oppo A53 का फ्रंट फेसिंग कैमरा बेटर है Vivo Y20 से। यहाँ पे देख सकते हो कुछ कैमरा सैंपल इसी डिवाइस के साथ मैंने यहाँ पे क्लिक किया है और कुछ इस तरीके से आपको क्वालिटी देखने को मिलता है, हल्का फुल्का यहाँ पे बोके इफेक्ट रियर कैमरा में। और ये रहा 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा Vivo Y20 का। और यहाँ पे लो लाइट कंडीशन को लेकर बात करूँ तो एवरेज क्वालिटी का होगा, लेकिन यहाँ पे डे लाइट या फिर आउटडोर कंडीशन में बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म करता है Vivo Y20 and Oppo A53, लेकिन लो लाइट परफॉर्मेंस इतना कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं होगा।
और ये रहा Oppo A53 का फ्रंट फेसिंग कैमरा, यानी फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको बेटर Oppo A53 में देखने को मिलता है। और यहाँ पे देख सकते हो Oppo A53 का भी रियर कैमरा थोड़ा सा बेहतर है Vivo Y20 के कंपैरिजन में। तो इन दोनों का कैमरा कंपैरिजन में थोड़ा सा यहाँ पे मुझे बेटर क्वालिटी लगा Oppo A53 का, अगर कंपेयर करें Vivo Y20 का rear and front facing camera के साथ में। और इन दोनों डिवाइस के अगर प्राइस को लेकर बात करूँ, एग्जैक्ट जो प्राइस है Oppo A53 का हुआ है twelve thousand nine hundred and ninety rupees और Vivo Y20 का भी सेम प्राइस है twelve thousand nine hundred and ninety rupees, यानी दोनों ही डिवाइस थर्टीन थाउजेंड का है। तो इन दोनों डिवाइस के कंपैरिजन में मुझे जो बेटर फोन लगा वो है Oppo A53, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा बेहतर क्वालिटी का डिस्प्ले दिया गया है Oppo A53 में, 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, इसके अलावा बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव यहाँ पे आपको पंच होल कैमरा के साथ में डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। और जो आपको यहाँ पे क्वालिटी देखने को मिलता है, कलर वगैरह बहुत ही ज़्यादा अच्छा है Oppo A53 का कंपैरिजन Vivo Y20। इसके अलावा कैमरा क्वालिटी भी मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा Oppo A53 का कंपैरिजन Vivo Y20। यहाँ पे आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है Oppo A53 में और micro USB port Vivo Y20 में मिलता है। और बाकी दोनों ही डिवाइस में आपको सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, क्योंकि सेम चिपसेट के साथ में आता है, सेम प्रोसेसर लगा हुआ है। इसके अलावा आपको यहाँ पे बैटरी परफॉर्मेंस भी सेम देखने को मिलेगा दोनों ही डिवाइस में, लेकिन लुक्स डिज़ाइन के मामले में Oppo A53 से बेटर मुझे यहाँ पे Vivo Y20 का लुक्स डिज़ाइन लगा। तो अगर Vivo Y20 and Oppo A53 में कोई भी डिवाइस आप लेना चाहते हो तो मैं आपके लिए रिकमेंडेड करूंगा Oppo A53 Vivo Y20 से बेटर होगा, तो Oppo A53 आप लो। तो यही था दोस्तों इन्हीं दोनों डिवाइसेस के Unboxing और डिटेल्स के साथ comparison. उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। इन दोनों डिवाइसेस में से कौन सा डिवाइस आपको बेटर लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इन दोनों डिवाइस को लेकर कोई भी सवाल, कोई भी सुझाव हो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लिए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।